What is that exactly?
Hey what's up traders, welcome back to the channel. तो दोस्तों आज हमें ओवरऑल मार्केट में थोड़ी बहुत हरियाली देखने को मिल रही है, लेकिन हम कह सकते हैं कि अभी भी मार्केट मंदी के दौर में ही चल रहा है, क्योंकि कुछ ज़्यादा हमें बढ़ोतरी कॉइन्स में देखने को नहीं मिल रही है। bitcoin की बात करें तो bitcoin में हमें लगभग एक दो परसेंट के समथिंग थोड़ी रिकवरी देखने को मिली है, लेकिन जो अल्ट्स कॉइन है उनमें थोड़ी बहुत दो तीन चार पाँच इतनी ही हमें रिकवरी देखने को मिल रही है, नॉट इनफ फॉर अस। अगर हम बात करें दोस्तों मार्केट के सेंटीमेंट के बारे में, तो मार्केट का सेंटीमेंट कल की तरह ही है, यानी कि कल जो हमारा फियर एंड ग्रीड इंडेक्स का आंकड़ा था 23 पर जहां था, आज भी वहीं पे है, यानी कि मार्केट में अभी भी हमें एक्सट्रीम फियर का माहौल देखने को मिल रहा है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों डेडिकेटली Shiba Inu coin के बारे में, बिकॉज कल के वीडियो पर काफ़ी मुझे कमेंट्स देखने को मिले, काफ़ी लोग इमोशनल हैं और कमेंट कर रहे हैं कि भैया प्लीज़ बेकार हो सही हो कोई सी भी अपडेट हो, लेकिन Shiba Inu के बारे में आप ज़रूर से हमें बताइए, बिकॉज हमारा जो पैसा है लगातार घटता जा रहा है, हमारे पोर्टफोलियो जो है वो लगातार एक तरीके से माइनस में जाते जा रहे हैं। तो प्लीज़ Shiba Inu हमारे पोर्टफोलियो में एक काफ़ी बड़ा कंट्रीब्यूशन देता है, तो इसके बारे में बताइए। और काफ़ी लोग ऐसे भी हैं जिनका टोटल पोर्टफोलियो ही Shiba Inu coin है। तो आज के इस वीडियो में हम डेडिकेटली Shiba Inu के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, तो जल्दी से वीडियो को शुरू कर लेते हैं। अगर आपने हमारे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल को अब तक ज्वाइन नहीं किया है, जहां पर आपको time to time urgent updates वगैरह, इंपॉर्टेंट अपडेट्स वगैरह मिलती रहती है, तो यहां पर आपको जरूर से ज्वाइन कर लेना चाहिए। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है ये, और आप सेकंड्स में इस चैनल को ज्वाइन कर लोगे लिंक्स के थ्रू, ठीक है। तो अगर हम बात करें दोस्तों सबसे पहले bitcoin के बारे में, देखो मार्केट में ऐसा कुछ खास है नहीं और ना ही कोई न्यूज़ अपडेट आई है, इसलिए थोड़ा सा वीडियो भी आपको लेट मिला है। और मार्केट में अगर कुछ खास होता तो हमें इतना ही असर देखने को मिलता, ठीक है। तो कोई न्यूज़ वगैरह भी खास नहीं आई है, इसलिए उसके ऊपर हम नहीं जाएंगे न्यूज़ वगैरह के ऊपर। लेकिन bitcoin की बात करें तो जैसा कल का वीडियो आपको याद हो, कल के वीडियो में हम डिस्कस ही कर रहे थे कि जो बाइनेंस का जो मल्टी नेटवर्क वॉलेट मेंटेनेंस होता है, जब जब ये मेंटेनेंस होता है तब तब बीटीसी जब फॉलिंग वेज में होता है तब उसका ब्रेकआउट हमें देखने को मिलता है और वहां से हमें एक रिवर्सल भी देखने को मिलता है, ठीक है। आज वो तारीख है, दस तारीख है, तो आज मेंटेनेंस है और यहाँ से हमें ब्रेकआउट भी ज़रूर से देखने को मिला है। लेकिन इतना हम खुश इसलिए नहीं है क्योंकि हमें लगभग bitcoin में थोड़ा बहुत ही लगभग कह सकते हैं कि चार परसेंट के आसपास उछाल देखने को मिला है, जो कि हमारे लिए कोई संतुष्टि की बात नहीं है। लेकिन अगर हम टेक्निकली देखेंगे तो हमारे पास ट्वेंटी एम ए का अभी एक सपोर्ट मिला है, जो कि इसके लिए अभी तक रेजिस्टेंस का काम कर रहा था। तो टेक्निकली देखें तो थोड़ा अभी bitcoin थोड़ा सा स्ट्रोंग है, लेकिन आप सभी को पता है कि अभी भी हम इसी जोन के अंदर हैं और ना तो हम इसको ब्रेकआउट कर पा रहे हैं ना ही इसको ब्रेकडाउन कर पा रहे हैं, और इसी के अंदर अभी हम कह सकते हैं कि झूल रहे हैं। और bitcoin जो है अभी डिसाइड नहीं कर पा रहा है कि bitcoin को किस तरह मूव करना है। लेकिन जो 40,800 का लेवल है काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल है, तो इतना कोई अभी घबराने वाली बात भी नहीं है। जिस तरीके से मैं कमेंट देखता हूं कि भैया सब कुछ बर्बाद होने वाला है, बियरिश मार्केट स्टार्ट होने वाला है, ऐसा वैसा ऐसा कुछ नहीं है, बिकॉज अभी भी हम हमारे इसी जोन के अंदर थे जो कि एक्सपेक्टेड भी था, ठीक है। अगर हम देखें दोस्तों बीटीसी की डेथ क्रॉस के बारे में, क्योंकि ट्विटर पर जैसा मैं एक्टिव रहता हूं तो ट्विटर पर काफ़ी लोग यही बातें कर रहे हैं कि डेथ क्रॉस होने वाला है। देखो डेथ क्रॉस होने में अभी हमारे पास काफ़ी अच्छा टाइम है, लगभग आप देख सकते हो कि 50 एम ए और 200 एम ए काफ़ी दूरी पे है, तो लगभग कह सकते हैं कि हफ्ते डेढ़ हफ्ते जितना हमारे पास टाइम है, ठीक है, या फिर 6-7 दिन का टाइम है। तो इतनी जल्दी तो डेथ क्रॉस होगा नहीं, और अगर हो भी जाएगा तो मुझे नहीं लगता कि हम 38,300 के नीचे जाएंगे, बिकॉज जिस तरीके की मार्केट से पिछले दिनों में न्यूज़ अपडेट हमें देखने को मिली है उनके बेस पर हम कह सकते हैं कि bitcoin इतना ज़्यादा भी डाउन नहीं जा सकता जितना लोग सोच रहे हैं कि 29,000, ठीक है, 800 या फिर इससे नीचे। देखो हालांकि ये है कि भैया वेल्स की अगर कुछ आ, हो गई, ठीक है, गेम तो कुछ ऐसा हो सकता है, लेकिन स्टॉप लॉस के बारे में हमने कल डिस्कस कर लिया था, पूरा प्लान हमारा रिस्क मैनेजमेंट बिल्कुल तैयार है। अगर डंप आता भी है, 38 का लेवल भी अगर टूट जाता है तो हमारे पास एक स्टॉप लॉस होगा जो कि हमें और नुकसान देने से बचाएगा, ठीक है। और देखो मार्केट जो है, मैं आपको जो भी बातें बताता हूँ टेक्निकली बताता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर कुछ ऐसा नहीं है कि मैं आपको सिर्फ कॉइन मार्केट कैप की वेबसाइट पे ले जाके या फिर न्यूज़ अपडेट देके कुछ ऐसा मन से बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है भैया। जो चार्ट पर दिख रहा है वही आपसे वही आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। अब कुछ लोग इसको भी नेगेटिव बोल देते तो भैया मुझे नहीं लगता कि आप क्रिप्टो में ज़्यादा दिनों तक रुकोगे, बिकॉज इतने से सेंटिमेंट से ही अगर आप डरने लग जाओगे तो भैया मार्केट में बहुत सारी चीज़ें होती रहती है। तो थोड़ा अपने आप को मेंटली भी स्ट्रॉन्ग बनाइए, ठीक है। तो bitcoin का तो हो गया ये सीन, इतना डरने वाली बात नहीं है, ठीक है, हाल फिलहाल। तो अगर हम बात करें दोस्तों अब Shiba Inu कोइन के बारे में, देखो काफ़ी लोग नए होंगे तो उनको Shiba Inu के बारे में कुछ ज़्यादा डिटेल से पता नहीं होगा कि एक्चुअल में Shiba Inu कोइन है क्या। हालांकि उनको पता होगा, ठीक है, इतना वो मार्केट में तो एक्टिव है ही कि Shiba Inu कोई मीम टोकन है, ठीक है। यहाँ पर आप एक समरी देख सकते हो, आज ये रिपोर्ट आई है, बिल्कुल शॉर्टली हम एक बार देख लेते हैं कि Shiba Inu एक टोकन है ना कि कोइन है। इसके अलावा डॉज किलर के नाम से ये मशहूर हुआ था मई जून के महीने में। इनके जो फाउंडर है वो एनोनमस ही है, ठीक है, जो कि अभी तक जिनका कुछ पता वता नहीं है। और मल्टी टोकन इकोसिस्टम है जिसमें लीश और बोन नाम के टोकन भी इंक्लूड है। इसके अलावा ये जो है डीफाई प्रोडक्ट भी ला चुका है, आपको पता है। इसके अलावा इलोन मस्क ड्रिवन, मतलब कि कई बार इलोन मस्क के ट्वीट की वजह से भी इसमें हमें एक थोड़ा बहुत उछाल देखने को मिल जाता है, लेकिन इलोन मस्क ने क्लियर कर दिया था कि उनके पास Shiba Inu कोइन की कोई होल्डिंग नहीं है। यूटिलिटी ड्रिवन इकोसिस्टम है, shiba स्वैप वगैरह सब कुछ इसमें, एनएफटी, ठीक है, डीफाई प्लेटफॉर्म, ये इसमें सब कुछ आपको देखने को मिल सकता है। और विटालिक बुटेरिन जो इथेरियम के को फाउंडर हैं उनका भी इसमें एक कनेक्शन था, आपको पता हो। अब इसके ऊपर ज़्यादा डिटेल से जाएंगे नहीं, जो मेन मतलब की बात है वो हम देख लेते हैं, ठीक है। दोस्तों आप में से ज़्यादातर लोगों के कमेंट्स मैंने यही पढ़े थे कि भैया shiba की प्राइस में पंप क्यों नहीं आ रहा है, इतनी अपडेट्स तो आ रही है, ये बर्निंग हो गई है, वो बर्निंग हो गई है, इसने एक्सेप्ट कर लिया है, फिर भी इसकी प्राइस पंप क्यों नहीं हो रही है। अब देखो एक क्रिप्टो करेंसी के पंप एंड डंप के पीछे मल्टीपल रीजंस होते हैं, और कई क्रिप्टो करेंसी के पंप एंड डंप के पीछे तो उनके फाउंडर्स का ही हाथ होता है सीधे तौर पर। लेकिन अगर हम shiba का केस ले तो shiba के केस में हमें जो अपडेट्स आने के बावजूद भी इतनी जो अपडेट्स आ रही है बर्निंग की या फिर एक्सेप्टेंस की, डेवलपमेंट की, उसके बावजूद भी इसकी प्राइस में पंप हमें क्यों नहीं देखने को मिल रहा है? मेरे अकॉर्डिंग इसके तीन रीजन हो सकते हैं। पहला रीजन पहला रीजन तो ये देखो ओवरऑल मार्केट में हमें मंदी का माहौल देखने को मिल रहा है। ये जो आपको थोड़ी बहुत हरियाली देखने को मिल रही है, ये थोड़ी बहुत रिकवरी है, लेकिन ओवरऑल मार्केट अभी भी आ, मंदी चल रहा है, डाउन ही चल रहा है। तो इसकी वजह से shiba की प्राइस में भी हमें एक असर देखने को मिल रहा है। और ये चीज़ हमने देखी है कि जब भी ओवरऑल मार्केट डाउन जाता है तब हर कॉइन में लगभग हमें हर कॉइन में कुछ एक्सेप्शन हो जाते हैं, लेकिन लगभग मार्केट में हमें सभी कॉइन में गिरावट देखने को मिलती है। अगर bitcoin में बड़ा डंप हमें देखने को मिलता है तो shiba भी मार्केट में ही आता है, तो इसकी वजह से हमें shiba की प्राइस में पंप नहीं देखने को मिल रहा है। पहला एक रीजन तो ये हो सकता है। अब ये कोई स्ट्रॉन्ग रीजन नहीं है। दूसरी बात ये कि आपको जो अपडेट्स मिलती है कि भैया इतने की बर्निंग हो गई, इसने एक्सेप्ट कर लिया, इसने अडॉप्ट कर लिया, ये कंपनी इसको अडॉप्ट करने जा रही है, यानी कि एक्सेप्ट करने जा रही है, फिर भी प्राइस में पंप क्यों नहीं आ रहा? देखो बात अगर बर्निंग की करें तो बर्निंग जो हो रही है वो बिल्कुल छोटी मोटी बर्निंग है, क्वांटिटी के सामने, सप्लाई के सामने। जो हमने बड़ी बर्निंग देखी थी तभी इसकी प्राइस में कुछ हमें असर देखने को मिला था, लेकिन अभी जो बर्निंग हो रही है पाँच दस बीस मिलियन की, वो ना के बराबर बर्निंग है, इसकी वजह से कोई बड़ा बूम हमें देखने को नहीं मिल रहा। दूसरी चीज़ जो एक्सेप्टेंस, जो एडॉप्शन की बातें हो रही है, जो ट्विटर पर आपको पोस्ट देखने को मिलती होगी, कई स्टार्टअप्स और कई छोटी मोटी कंपनियां तो ऐसे भी है, कई रेस्टोरेंट ऐसे भी है जो कि खुद की पब्लिसिटी करने के कारण ऐसी अपडेट देते हैं कि भाई उनका भी लगे हाथ shiba की वजह से नाम हो जाए, या फिर उनका रेस्टोरेंट या फिर उनका स्टार्टअप भी सुर्खियों में आ जाए, न्यूज़ में आ जाए, तो ऐसी भी आपको चीज़ें देखने को मिलती है। तो कोई खास अपडेट ना आने के कारण, कोई खास बर्निंग ना आने के कारण इसकी प्राइस में हमें असर देखने को नहीं मिल रहा। और तीसरा, अगर बात करें डेवलपमेंट के लिहाज से तो कोई बड़ा डेवलपमेंट अभी नहीं हो रहा है हाल ही के दिनों में। जो शिबेरियम की अपडेट आई है, अभी ऑफिशियल कोई डेवलपमेंट स्टार्ट नहीं हुई है, ठीक है। वो तो वही है, buy the rumour sell the news. तो अभी र्यूमर है, न्यूज़ अपडेट भी है कि भैया शिबेरियम आने वाली है, बट कोई डेट वगैरह अनाउंस नहीं हुई है, ठीक है। जब वो होगी तब हमें असर देखने को मिलेगा। तो ये कुछ रीजंस थे जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि इसकी प्राइस में बूम नहीं आ रहा है। अब बात करें कि भैया कब बूम आएगा, तो बूम तब आएगा जब थोड़ा मार्केट उठने लगेगा। इसके अलावा एलॉन मस्क के भी कुछ कमेंट्स आने लग जाएंगे। डॉज पर जब भी elon musk tweet करते हैं तब shiba की प्राइस पर भी हमें असर देखने को मिलता है। इसके अलावा जो डेवलपमेंट से जुड़ी हुई अपडेट्स आएगी, स्ट्रॉन्ग डेवलपमेंट से जुड़ी हुई, तब हमें असर देखने को मिलेगा ही। तो थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना है और इतना भी बेकार मीम कोइन नहीं है। टॉप मीम कोइंस में से सेकंड नंबर पे ये आता है, ठीक है। कई लोगों के अकॉर्डिंग फर्स्ट भी है, कई लोगों के अकॉर्डिंग सेकंड भी है, ठीक है। तो मेरे अकॉर्डिंग ये कुछ रीजंस थे जो कि बता रहे हैं कि इसकी वजह से प्राइस में बूम नहीं आ रहा है। एंड जो अपडेट्स आ रही है, मुझे लगता है कि कोई खास अपडेट है जो कि मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ। एंड I hope दोस्तों इस वीडियो में फाइनली आपको इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा कि प्राइस में बूम क्यों नहीं आ रहा है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।